दोस्तों, शिक्षा वो शेरनी का दूध है कि जो पिएगा वही दहाड़ेगा। और इसी के साथ आज हम शुरू करेंगे 2 मई से बनने वाले हमारे सभी इंपॉर्टेंट current affairs, जिसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं All India Students Community app से। तो चलो शुरू करते हैं 2 मई से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट current affairs को। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रोपैक्स जेटी परियोजना का संबंध किस राज्य से है? और हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ओडिशा। तो रोपैक्स जेटी परियोजना का जो संबंध है वो है ओडिशा से। तो अभी ओडिशा में धामर नदी पर इस परियोजना की शुरुआत की गई है और इस पर जो बजट आया है इस परियोजना पर वो है 110 करोड़ रुपए का। और यह बजट जो है एक तरीके से डिवाइड किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट और ओडिशा की राज्य सरकार, इन दोनों ने मिलकर रोपैक्स जेटी परियोजना की शुरुआत की है। कहां पर? ओडिशा में। ओडिशा में किस नदी पर? धामर नदी पर। क्यों बनाई गई है? क्योंकि ओडिशा के दो जिले, जैसा कि आप इमेज के अंदर देख रहे होंगे, एक है केंद्रपाड़ा और एक है भद्रक। इन दो जिलों के बीच में जब जाना होता था रोड से तो कम से कम छह घंटे लगते थे। इसी डिस्टेंस को कम करने के लिए रोपैक्स जेटी परियोजना की शुरुआत की गई। कहां पर? ओडिशा के अंदर। और अब इस योजना के शुरू होने के बाद यहां पर जो है सिर्फ एक घंटे में केंद्रपाड़ा से भड़क पहुंचा जा सकता, भद्रक पहुंचा जा सकता है सिर्फ नाव के रास्ते जो है इस जेटी परियोजना के रास्ते। अब बात करें धामरा नदी की, तो रोपैक्स जेटी परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो यह आपको पता होना चाहिए, धामरा नदी पर बनाई गई है। किस नदी पर? धामरा नदी पर। धामरा नदी पर ही आप लोगों को एक वन्यजीव अभ्यारण्य भी मिलेगा जिसका नाम है गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। क्या नाम है? गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये धामरा नदी पर है और गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर ही ओलिव रिडले जो टर्टल्स के बारे में आपने सुना होगा, जो बहुत बड़े कछुए होते हैं ओलिव रिडले टर्टल्स, ये प्रजनन के लिए कहां पर आते हैं? तो गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर ही आते हैं। किन दो जिलों के बीच में है? केंद्र केंद्रपाड़ा और भद्रक जिले के बीच में। सिमलीपाल, भीतरकनिका, ये कुछ यहाँ पे नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो आपको ओडिशा के अंदर मिलती है। ओडिशा के अंदर चिल्का लेक भी है। और आपको पता होगा कि सत्रहवीं लोकसभा में जो सबसे युवा सांसद बने थे वो कहां से थे? ओडिशा से ही थे, चंद्रानी मुर्मू। और भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जिसका नाम है बिरसा मुंडा, ये कहां पर बनाया जा रहा है? ओडिशा के अंदर ही। ओडिशा के अंदर राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जा रहा है। ओडिशा के अंदर ही आपको कोणार्क टेम्पल भी मिलेगा जिसका 100% सूर्यकरण कर दिया गया है। तो सारे दोस्तों ये थी सारी इंपॉर्टेंट चीजें ओडिशा से, याद रखिएगा। अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे ओडिशा के सीएम का क्या नाम है, ओडिशा के सीएम का नाम और गवर्नर का नाम कमेंट करके बताइए। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर किया करो। हर रोज मैं आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ बेहतर करने की कोशिश करूंगा और बेहतरीन चीजों का एक कलेक्शन आप लोगों के सामने होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार यानी कि Static GK से है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार की जो शुरुआत है वो 1969 में हुई थी, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत हुई और पहली बार दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो दिया गया वो देविका रानी को दिया गया था। किसको? देविका रानी को। अगर आपसे पूछा जाए कि पचासवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति का क्या नाम है, तो यह है अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन जो है ये पचासवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीत चुके हैं और इक्यावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीता है रजनीकांत ने। किसने? साउथ इंडस्ट्री के बहुत बड़े फेमस स्टार है रजनीकांत, इन्होंने इक्यावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीता है। किसको दिया जाता है? सिनेमा में योगदान के लिए, जो अपना बेस्ट देते हैं सिनेमा के फील्ड में, उनको यह पुरस्कार दिया जाता है। पहला जीता था देविका रानी ने, पचासवां अमिताभ बच्चन ने, इक्यावनवां रजनीकांत ने। दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1969 में। क्लियर है, याद रखेगा। और इससे ही रिलेटेड एक और चीज, कल मैंने एक ऑडियो डाला था और वीडियो भी ऑस्कर से संबंधित, ऑस्कर से संबंधित उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा कि ऑस्कर अवार्ड्स किसको दिए गए हैं, भारत की कौन-कौन सी मूवी इस बार ऑस्कर अवार्ड्स में भेजी गई थी, तिरानवे ऑस्कर अवार्ड दिए गए, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, मैं लिंक लास्ट में दे दूंगा। वहीं से एक और क्वेश्चन मेरे को याद आया, मॉस्को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2021 में, मॉस्को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2021 में बेस्ट फॉरेन फीचर फिल्म का अवार्ड किसने जीता? अगर आपसे ये पूछा जाए तो आंसर होगा पुगलिया। किसने? पुगलिया। पुगलिया जो आपने पुग पग कुत्ता देखा देखा होगा, पग, जो कि वोडाफोन के एड में भी आता था पहले, वहीं पर इस पुगलिया मूवी को एक तरीके से बेस्ट फॉरेन फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है। ये एक मराठी फिल्म है जो एक दो बच्चों की कहानी पर और एक उनके बीच में जब कुत्ता आता है उसके बीच का मतलब सारी चीजें इसमें दिखाई गई है। अभी ये भारत में रिलीज नहीं हुई है। मॉस्को की बात करें तो ये रसिया का कैपिटल है मॉस्को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है विनेश फोगाट से संबंधित कुछ चीजों को डिस्कस कर लेते हैं। विनेश फोगाट हाल फिलहाल में चर्चा में रही है। आपको याद होगा अभी जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप हुई, कहां पर? अल्माटी कजाकिस्तान में, उन्होंने वहां पर गोल्ड मेडल भी जीता है। ठीक है, अल्माटी कजाकिस्तान में होने वाली एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता किसने? विनेश विनेश फोगाट ने। किस कैटेगरी में? तिरपन किलोग्राम की कैटेगरी के अंदर। कहां से है? हरियाणा से है। किस खेल से संबंध है? कुश्ती से इनका संबंध है। 2020 का 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीत चुकी है, जो कि स्पोर्ट्स के फील्ड में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की अगर हम बात करें। टोक्यो में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी विनेश फोगाट। इस बार जो टोक्यो ओलंपिक में अगर किसी भारतीय महिला ने सबसे पहले क्वालिफाई किया तो वो विनेश फोगाट थी। अगर आपसे पूछा जाए टोक्यो ओलंपिक में पहली भारतीय नाविका जिसने क्वालिफाई किया है तो उनका नाम है नेत्रा कुमनन। क्या नाम है? नेत्रा कुमनन नाविका है। अगर आपसे पूछा जाए पहली महिला जिन्होंने तलवारी, तलवारबाजी में तो टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई किया है, तो नाम होगा भवानी देवी। क्या नाम होगा? भवानी देवी। तलवारबाजी में क्वालिफाई किया है भवानी देवी ने। नेत्रा कुमनन ने नाविका के रूप में, और विनेश फोगाट पहली भारतीय महिला बनी जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खंजर किन दो देशों के बीच होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो खंजर जो है ये भारत और किर्गिस्तान के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। 16 अप्रैल 2021 को भारत और किर्गिस्तान के बीच में किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में इस अभ्यास की शुरुआत हुई। ये इस बार का आठवां एडिशन था, खंजर का ये आठवां एडिशन था जो भारत और किर्गिस्तान के बीच में होता है। इसका उद्देश्य क्या था? आतंकवाद को रोकना इसका उद्देश्य है। पहली बार खंजर जो अभ्यास हुआ था ये भारत और किर्गिस्तान के बीच में 2011 में हुआ। दूसरा अभ्यास 2015 में हुआ और उसके बाद ये हर साल मतलब हर साल रेगुलरली हो रहा है खंजर संयुक्त सैन्य अभ्यास। क्लियर है? यहीं पर आप लोगों से एक और सवाल आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, नोमैडिक एलिफेंट ये किन दो देशों के बीच में होने वाला संयुक्त सैन्य अभ्यास है? नोमैडिक एलिफेंट, चलो कुछ हिंट दे देता हूं। नोमैडिक एलिफेंट जो है ये जहां पर होता है वहां की कैपिटल क्या है? वहां की कैपिटल है, अगर बात करें तो उलान बटोर वहां की कैपिटल है। और गोबी डेजर्ट जो गोबी मरुस्थल है ये भी आप लोगों को इसी कंट्री में मिलता है। तो ये हिंट है, देखते हैं कितने लोग सही जवाब दे पाएंगे। दोस्तों अभी तक बहुत सारे लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है और आप देख रहे हैं तो नीचे देखो लाइक का बटन होगा यहां पे, फटाक से एक बार सारे के सारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंबेडकर से संबंधित चार पुस्तकों का विमोचन किसने किया? तो अभी हाल ही में अंबेडकर से संबंधित चार पुस्तकों का विमोचन किया किसने? नरेंद्र modi ji ने, जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र modi ji, इन्होंने चार पुस्तकों का विमोचन किया है। पुस्तक कौन कौन सी है? एक है जीवन दर्शन, नाम लिख लीजिएगा आप, जीवन दर्शन, व्यक्ति दर्शन, राष्ट्र दर्शन और आयाम दर्शन। ये चार पुस्तक है जो लिखी गई है किसके द्वारा? इन पुस्तकों को लिखा है किशोर मकवाना ने। किसने? किशोर मकवाना। किशोर मकवाना द्वारा लिखी गई ये चार पुस्तक है जिनका विमोचन किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ji द्वारा। अब बात अंबेडकर की है तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बारे में बता देता हूं। जैसा कि आज मैंने पहले कहा था, शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो पिएगा वही दहाड़ेगा। ये वक्तव्य, ये स्टेटमेंट किसका था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का था। अगर मैं बात करूं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। पहले भारत के पहले कानून मंत्री doctor Bhimrao Ambedkar. Annihilation of caste ये पुस्तक किसने लिखी अगर आपसे पूछे? एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, जिसको हिंदी में बोलते हैं जातियों का अंत, यह पुस्तक भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा ही लिखी गई है। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का गठन किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति गोल अंबेडकर थे और पुना पैक्ट 1932 में महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। तो ये सारी जानकारी थी इस क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को जापान के order of rising sun gold and silver से सम्मानित किया गया? ध्यान से सुनिएगा लास्ट में क्या लिखा है। हाल ही में किस भारतीय को जापान के order of rising sun gold and silver से सम्मानित किया गया? और आंसर होगा नृपेंद्र मिश्रा। जी हां, नृपेंद्र मिश्रा, जो कि भारत के पूर्व प्रधान सचिव रह चुके हैं modi ji के, भारतीय प्रधानमंत्री modi ji के पूर्व प्रधान सचिव रह चुके हैं नृपेंद्र मिश्रा। और आर्थिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए जापान के हाईएस्ट ऑर्डर, हाईएस्ट जो सम्मान है जापान का, order of rising sun gold and silver से सम्मानित किया गया है। अब एक और सवाल है जो आपको याद रखना है, वो है जापान का order of rising sun gold and silver ray, क्या है? सिल्वर रे, सिल्वर रेज। लास्ट में अगर यहां पे सिल्वर के बाद क्या लगा आ जाए, रेज आ जाए। ये अवार्ड किसने जीता है? श्यामला गणेश ने। किसने? श्यामला गणेश। ये कौन है? ये 79 इयर्स की एक महिला है जो चार दशकों से कर्नाटक में जापानी भाषा को सिखा रही है और इन्हें अभी हाल ही में एक तरीके से जापानी संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए जापान के order of rising sun gold and silver rays से सम्मानित किया गया है। तो जापान के order of rising sun gold and silver आए तो नृपेंद्र मिश्रा, और गोल्डन एंड सिल्वर रेज आए तो श्यामला गणेश। कीर्ति करंत की बात करें तो अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले उन्होंने वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी। कीर्ति करंत वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। गुनीत मोंगा की बात करते हैं। गुनीत मोंगा फ्रांस का दूसरा सबसे बड़ा civilian award knights of the order of arts and letter जीतने वाले व्यक्ति बने। रुमाना सिन्हा सेंगल, अभी इन्होंने 2021 का नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार जीता है रुमाना सिन्हा सेंगल ने। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों प्लीज लाइक करिएगा अगर आपको चीजें पसंद आती है, और तो कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगती है। आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, बस आपको प्ले स्टोर पे जाना है, वहां से all India students community app को डाउनलोड कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इमेज के अंदर देख पा रहे होंगे ये जो व्यक्ति है यही है नृपेंद्र मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ का नाम क्या है? तो ये क्वेश्चन क्यों है? क्योंकि अभी हाल ही में एक्सिस बैंक का एमडी और सीईओ दोबारा से इनको बना दिया गया है, वो है अमिताभ चौधरी। तो अमिताभ चौधरी को एक बार फिर से एक्सिस बैंक का एमडी और सीईओ बना दिया गया है। और कुछ दिनों पहले आरबीआई ने घोषणा की थी कि अब किसी भी बैंक में एमडी और सीईओ का जो कार्यकाल होगा वो 15 साल से अधिक नहीं होगा। कभी आर ये आरबीआई ने इस बार घोषणा की है। अगर बात करें शरद गोकलानी की, आप पहला ऑप्शन देख रहे होंगे शरद गोकलानी, ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के अध्यक्ष बने हैं, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के।
जेके सिवान की अगर मैं बात करता हूं, जेके सिवान ये धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं, धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ। और अगर विश्वीर आहूजा की बात करूं तो ये आरबीएल बैंक के एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं। तो ये जानकारी थी इस क्वेश्चन से। अगर एक्सिस बैंक की बात करें, हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके जो चेयरमैन है, अध्यक्ष है, वो है राकेश मखीजा। कौन है? राकेश मखीजा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप इमेज के अंदर देख पा रहे होंगे, ये है अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पूर्व महान्यायवादी का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो अभी हाल ही में भारत के पूर्व महान्यायवादी, दो बार इन्होंने जो है अटॉर्नी जनरल के रूप में काम किया है, आप इमेज के अंदर देख पा रहे होंगे, सोली सोराबजी इनका नाम है और इनका अभी हाल ही में कोरोना के चलते निधन हो गया है। अटॉर्नी जनरल का काम क्या होता है? अटॉर्नी जनरल ये भारत सरकार को सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट करता है, उनके लिए मुकदमे लड़ता है और आर्टिकल 76 अनुच्छेद 76 के अंदर इसका जिक्र आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर स्टेट के अंदर होता है एडवोकेट जनरल। क्या होता है? एडवोकेट जनरल। एडवोकेट जनरल जो है ये आर्टिकल 165 के तहत काम करता है। आर्टिकल 165 में एडवोकेट जनरल के बारे में आपको जिक्र मिलेगा। इस समय भारत के जो महान्यायवादी है, अटॉर्नी जनरल है, उनका नाम है के के वेणुगोपाल। पहला ऑप्शन आप देख रहे होंगे यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, लेकिन एक ऑप्शन आप जरूर याद रखिएगा, वो है वनीता गुप्ता। लिख लीजिए वनीता गुप्ता। अभी इनको हाल ही में associate attorney general of America नियुक्त किया गया है। वनीता गुप्ता को अभी हाल ही में associate attorney general of America नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आज लो, आप लोगों के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स वीडियो देखते हैं, ना तो वो लाइक करते हैं और ना ही मेरे द्वारा पूछे गए क्वेश्चंस का जवाब देते हैं। दोस्तों दिया करो, इससे आप लोगों के अंदर डेली सीखने की आदत होगी, इससे आप हर रोज कुछ ना कुछ सीख कर जाओगे और आप लोगों को एक अच्छी चीज आएगी कि आप जो है क्या बनोगे, अटेंटिव बनोगे और चीजों को ध्यान से सुनकर जवाब दोगे तो आपको हर एक चीज, चीज जो मैं बताता हूं वो याद भी रहेगी। हरियर नीति को मंजूरी दी है, ये किस राज्य में शुरू हुई हरियर नीति, कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे करंट अफेयर्स। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आप लोगों को नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। पीडीएफ आप all India students community app से डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all.